हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करते हैं आप सबका इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों इस वीडियो में हम लेकर आए हैं क्लास टेंथ वालों के लिए। दोस्तों जितने भी छात्र मैट्रिक के परीक्षार्थी हैं और आने वाले बोर्ड परीक्षा में शामिल होने वाले हैं, तो यहाँ पर हम लोग देखने वाले हैं हिंदी का दोस्तों chapter wise important objective type questions. ठीक है, आज हमारा जो चैप्टर का नाम है दोस्तों बहादुर है। बहादुर चैप्टर से जितने भी प्रश्न अभी तक बोर्ड परीक्षा में पूछे गए हैं वो तो हम लोग करेंगे करेंगे और जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं वो भी मैं आप लोग को इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ। ठीक है, तो जितने भी छात्र नए हैं दोस्तों इस चैनल पर, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इसी तरीके से आप लोगों को सभी सब्जेक्ट का स्टडी मटेरियल बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में देखने को मिल जाएंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आप लोग को यहाँ पे लेकर आया हूँ। ठीक है, तो चलिए वीडियोज़ को शुरू करते हैं दोस्तों। उससे पहले मैं आप लोग को बता दूँ, अगर आप लोग अपने घर बैठे तैयारी करना चाहते हैं मोबाइल पे दोस्तों, तो गूगल पे लिखिए Stark Study dot com या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। यहाँ पे आप लोग को हर सब्जेक्ट का स्टडी मटेरियल देखने को मिल जाएंगे और साथ में आप लोग प्रैक्टिस सेट भी कर सकते हो। ठीक है, तो वीडियो को लाइक कर लीजिए दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट्स करके बताना आप लोग कितना पहले से जानते थे इस तरह के प्रश्न, और बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये सारे। ठीक है, लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों पहला प्रश्न देखते हैं बहादुर चैप्टर के। सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि बहादुर चैप्टर के जो लेखक है वो कौन है, तो वो है दोस्तों अमरकांत जी। कौन है? अमरकांत जी। और सबसे पहले एक और चीज़ जान लेते हैं, बहादुर चैप्टर जो है एक कहानी है। क्या है दोस्तों? एक कहानी है। ठीक है, चलिए अब अगले प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ रहे हैं। फर्स्ट प्रश्न कहा गया कि बहादुर शीर्षक कहानी की निर्मला कौन थी। देखिए जितने भी प्रश्न मैं बता रहा हूँ ये सारे पूछे जा चुके हैं दोस्तों, इसलिए आप लोग एक एक करके गौर से देखिएगा प्रश्न। पहला है कि बहादुर शीर्षक कहानी की जो निर्मला थी <clears throat> वो कौन थी? लेखक की बहन थी, लेखक की पत्नी, या फिर लेखक की रिश्तेदार, या फिर लेखक की माँ। जब आप लोग पढ़ोगे बहादुर चैप्टर तो उसमें बताया गया है कि बहादुर शीर्षक जो कहानी की निर्मला है वो लेखक की खुद पत्नी थी। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा यहाँ पे? बी करेक्ट हो जाएगी। अगला है दोस्तों कि कहा गया कि जिंदगी और जोक किस लेखक की रचना है? जिंदगी और जोक। ठीक है, तो जिंदगी और जोक जो है यहाँ पे चार ऑप्शन है, भीमराव अंबेडकर, गुणाकर मूल्य, अशोक वाजपेयी या फिर अमरकांत। तो देखिए दोस्तों बहादुर चैप्टर के लेखक है आपका अमरकांत जी। जिंदगी और जोक के जो लेखक है वो भी आपका कौन है? अमरकांत जी के द्वारा ही ये लिखा गया। जब आप लोग इसको जीवन परिचय के बारे में पढ़ेंगे तो इसके बारे में बताया गया है। थर्ड क्वेश्चन देखते हैं कि बहादुर को लेकर कौन आया था। सब आप लोग जानते हैं हम लोग बहा-, बहादुर जो है कहाँ का रहने वाला था दोस्तों, ये भी प्रश्न पूछा जाता रहा है। तो बहादुर था उत्तर प्रदेश का रहने वाला। और कौन लेकर कौन आया था लेखक के घर में? तो बहादुर को लेकर आया था दोस्तों उनके साला ने। किसने? तो लेखक का साला। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं चार नंबर। कहा गया कि लेखक अमरकांत ने हाई स्कूल की शिक्षा कहाँ से प्राप्त की है? बलिया से, छपरा से, आरा से, बक्सर से। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे? बलिया से, क्योंकि अमरकांत जो है वो <clears throat> उत्तर प्रदेश के हैं और छपरा, आरा और बक्सर ये सारे आपका बिहार में है। तो सही उत्तर यहाँ पे क्या हो जाएगा? चार का ए, बलिया, उत्तर प्रदेश से।
अगला है पाँच नंबर की बहादुर कहाँ से भाग कर आया था। देखिए आ गया क्वेश्चन, बहादुर जो है वो भाग कर आया था आपका कहाँ से, भोपाल से, नेपाल से, बंगाल से या फिर तिब्बत से। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा यहाँ पे, नेपाल से आया था। कहाँ से, नेपाल से आया था। और कहाँ भाग कर आया था दोस्तों, कहाँ भाग कर आया था, तो उत्तर प्रदेश आया था भाग कर, ठीक है। चलिए अगला है यहाँ पे बहादुर शीर्षक कहानी में किशोर कौन था। किशोर, तो बहादुर शीर्षक जो कहानी है किशोर जो रहता है वो लेखक का पुत्र, लेखक के साले का पुत्र, लेखक के भाई का पुत्र या फिर लेखक का चचेरा भाई। तो बहादुर शीर्षक कहानी में किशोर जो रहता है वो आपका जो है दोस्तों वो लेखक का पुत्र है किशोर। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ए करेक्ट। अगला है कि बहादुर का पूरा नाम क्या रहता है। <clears throat> तो बहादुर का जो पूरा नाम रहता है दोस्तों वो आपका दिल बहादुर होता है। क्या रहता है, दिल बहादुर। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी करेक्ट हो जाएगी। अगला प्रश्न है कि बहादुर अपने घर से क्यों भागा था। बहादुर जो अपने घर से क्यों भागा था, नौकरी के लिए, पिताजी के फटकार के कारण, माँ की मार के कारण या फिर घूमने के लिए। तो बहादुर जो है अपने घर से भागा था माँ की मार के कारण, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सी करेक्ट हो जाएगी। अगला है कि अमरकांत लिखित कहानी का नाम क्या है। तो अमरकांत जी के द्वारा जो लिखित कहानी है वो है आपका बहादुर का है, Bahadur. Option number D is the correct. अगला है दोस्तों यहाँ पे कि बहादुर का बाप कहाँ मारा गया था। बहादुर का जो बाप रहता है वो कहाँ मारा गया था, युद्ध में, डकैती में, चोरी में या फिर चरवाही में। तो सही उत्तर हो जाएगा आपका क्या, युद्ध में मारा गया था। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ए करेक्ट हो जाएगी। अगला दोस्तों कि बहादुर से मार खाकर भैंस भागी भागी किसके पास चली आई। बहादुर से जो मार खाकर भैंस जो है, मतलब भैंस को मारा था बहादुर ने, तो भागी भागी जो है किसके पास चली आई थी, बहन के पास, माँ के पास, नानी के पास या फिर चाची के पास। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा, माँ के पास आ गई थी, ठीक है, बी करेक्ट हो जाएगी। पूछा गया प्रश्न है ये सारे। अगला है बारह नंबर की लेखक के रिश्तेदार ने बहादुर पर क्या आरोप लगाए थे। तो लेखक के रिश्तेदार ने बहादुर पर जो आरोप लगाए थे, पैसे चुराने का, गहने चुराने के, अंगूठी चुराने के या फिर मोती चुराने के। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा बारह का दोस्तों, वो पैसे चुराने का, ठीक है। अगला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पे तेरह नंबर कहा गया कि कहानी है, तो कहानी जो है एक नाखून क्यों बढ़ते हैं, बहादुर, नौबत खाने में इबादत या फिर परंपरा का मूल्यांकन। तो न कहानी जो है इस चारों ऑप्शंस में से वो है आपका बहादुर, जो अमरकांत जी के द्वारा लिखा गया है। अगला है दोस्तों यहाँ पे कि बहादुर जो है वो कहाँ का रहने वाला था, ठीक है। बहादुर जो है वो कहाँ का रहने वाला था, बिहार, उत्तर प्रदेश, नेपाल या फिर भूटान। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे दोस्तों, नेपाल का। कहाँ का, नेपाल का, ठीक है, क्योंकि नेपाल से ही भाग कर आया था कहाँ, उत्तर प्रदेश। अगला यहाँ पे पंद्रह नंबर कि बहादुर पर कितने रुपए की चोरी का इल्ज़ाम लगा था? तो बहादुर पर जो है चोरी का इल्ज़ाम लगा था दस, ग्यारह, बारह या फिर तेरह, तो ग्यारह रुपये का। कितने? ग्यारह रुपये का चोरी का इल्ज़ाम लगा था। उस समय ग्यारह रुपया काफ़ी ज़्यादा होता होगा, ठीक है। अब कौन दस रुपया ग्यारह रुपया चुराएगा तो उसको कुछ नहीं बोलेगा कोई। सोलह नंबर है कि बहादुर लेखक के घर से अचानक क्यों चला गया? तो बहादुर जो है लेखक के घर से अचानक चला गया क्यों? चार ऑप्शन है, दूसरी नौकरी मिल जाने के कारण, माँ की याद आने के कारण, या फिर स्वयं के प्रति लेखक तथा उसके घर वालों के व्यवहार में आए परिवर्तन के कारण, या फिर उपरोक्त सभी। तो सोलह का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, स्वयं के प्रति लेखक तथा उसके घर वालों के व्यवहार में आए परिवर्तन के कारण जो है वो अचानक लेखक के घर से बहादुर निकल पड़ा था। अगला है दोस्तों, यहाँ पे कहा गया है कि मित्र मिलन शीर्षक कहानी संग्रह किसकी रचना है? तो ये भी आपका अमरकांत जी के द्वारा ही लिखा गया है। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा सत्रह का डी। अगला है कि लेखक की पत्नी के रिश्तेदार किस दिन आए थे? तो लेखक की जो पत्नी रहती है निर्मला, उसके रिश्तेदार जो है किस दिन आए थे? रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार। देखो इस तरह के प्रश्न भी पूछे जाते रहे हैं दोस्तों, दिन का नाम, ठीक है ना। तो ये भी चीज़ आप लोगों को अच्छे से पढ़ना होगा कि लेखक की पत्नी के रिश्तेदार जो है वो आए थे आपका रविवार को, किसको? संडे को, ठीक है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ए करेक्ट हो जाएगी। अगला प्रश्न है दोस्तों नाइनटीन नंबर, कहा गया कि बहादुर जो है वो कितने वर्ष का था? बहादुर जो है वो कितने वर्ष का था? दस, ग्यारह, बारह, तेरह, नौ, दस या फिर तेरह, चौदह। देखिए दोस्तों इंपॉर्टेंट प्रश्न है, पूछा जाता रहा है, तो सही उत्तर हो जाएगा आपका बारह से तेरह वर्ष के बीच में था Bahadur. Option number B correct हो जाएगी। देखिए लेटेस्ट एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं। चलिए अब हम लोग यहाँ पे लघु उत्तरीय प्रश्न, उसके बाद दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में बताऊंगा। पहला है कि लेखक को क्यों लगता है कि नौकर रखना बहुत ज़रूरी हो गया था? ये प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों और रिपीटेड है, देखो पूछा गया है। अगला है कि बहादुर अपने घर से क्यों भाग गया था? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, स्टार लगा लो, हर बार एग्जाम्स में देखने को मिलेंगे ये प्रश्न। अगला है कि बहादुर ने लेखक का घर क्यों छोड़ दिया? अगला क्या है दोस्तों कि बहादुर ने लेखक का घर क्यों छोड़ दिया, ये भी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। जितने भी यहाँ पे प्रश्न मैं बता रहा हूँ छः लघु उत्तरीय, ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट है। अगला है कि बहादुर पर ही चोरी का आरोप क्यों लगाया जाता है और उस पर इस आरोप का क्या असर पड़ता है, ये भी प्रश्न पूछा जा चुका है। अगला है कि अपने शब्दों में पहली बार दिखे बहादुर का वर्णन कीजिए। अगला है दोस्तों कि बहादुर के चले बहादुर के चले जाने पर सबको पछतावा क्यों होता है, ये भी प्रश्न इंपॉर्टेंट है, याद रख लीजिएगा, छः के छः। अगला यहाँ पे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न कहा गया कि बहादुर शीर्षक कहानी छोटी मुँह, छोटा मुँह बड़ी बात कहती है, इस दृष्टि से बहादुर कहानी पर विचार करें। पाँच नंबर का प्रश्न है दोस्तों, 2018 में पूछा जा चुका था, इससे पहले भी कई बार देखने को मिलेंगे ये प्रश्न, इसको भी आप लोग एक बार जरूर देख लेना, ठीक है। तो दोस्तों हम लोगों ने यहाँ पे टोटल Objective और सब्जेक्टिव लघु और दीर्घोत्तर प्रश्न मैंने आप लोगों को कराया, जो इंपॉर्टेंट था और जो पूछे जाने लायक था, ठीक है, वही क्वेश्चंस मैंने आप लोग को यहाँ पे बताया है। तो इस वीडियो के माध्यम से जितने भी क्वेश्चंस मैंने बताए वो आप लोग जरूर याद कर लीजिए, एक एक प्रश्न इंपॉर्टेंट था दोस्तों, ठीक है, लघु उत्तरीय प्रश्न चाहे या फिर आपका Objective टाइप प्रश्न रहे। अगले वीडियोज में हम लोग लेकर आएंगे दोस्तों रामविलास शर्मा के द्वारा लिखा गया परंपरा का मूल्यांकन चैप्टर, उससे भी काफ़ी सारे क्वेश्चंस पूछे जाते रहे। मतलब जितने भी प्रश्न मैं आप लोगों को बताऊंगा आने वाले वीडियोज में या फिर किसी भी चैप्टर के क्वेश्चन, वो सारे इंपॉर्टेंट रहेंगे और पूछे जाने वाले प्रश्न ही रहेंगे। वेबसाइट का लिंक है दोस्तों गूगल डिस्क्रिप्शन में, Stark Study dot com आप गूगल पे लिख सकते हो, वहाँ पे आप लोग को हर सब्जेक्ट का स्टडी मटेरियल तैयारी कर सकते हो अपने मोबाइल स्क्रीन पे जाके, ठीक है। तो दोस्तों तैयारी करते रहिए, बाय बाय सभी को, और अच्छे मन से तैयारी करते रहिए ताकि आप लोग अच्छे मार्क्स से पास हो सकें।